नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। देश में एक बार फिर से कोरोना के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। बिहार में भी बीते 10 दिनों में मामलों में तेजी आना शुरू हो गया है और नतीजा ये हुआ है कि वैक्सीनेशन सेंटर्स पर एक बार फिर से अब लोगों की भीड़ नजर आने लगी है। जी हाँ, जिस तरीके से बिहार में कोरोना के मामले अब धीरे-धीरे अपने पैर पसारने लगे हैं, वैक्सीनेशन के लिए लोग उतने ही ज़्यादा अब सेंटर्स पर पहुंच रहे हैं। और आपको बता दें कि बीते दो दिनों में जिन वैक्सीनेशन सेंटर्स पर सन्नाटा हो चुका था, जहां पर लोग बिल्कुल भी नजर नहीं आ रहे थे, वहां पर अब लोगों का हुजूम आने लगा है और बीते दो दिनों में तीन गुना ज़्यादा वैक्सीनेशन की गई है। और तो और Booster Dose लगवाने के लिए अब लोग ज़्यादा से ज़्यादा पहुंच रहे हैं। हालांकि Booster Dose सरकार के द्वारा 18 साल से लेकर उनसठ साल तक के लोगों के लिए फ्री भी कर दिया गया था, उसके बावजूद लोग Booster Dose लेने में लापरवाही दिखा रहे थे। लेकिन जैसे जैसे अब कोविड के केसेस बढ़ते जा रहे हैं, वैसे वैसे लोग सतर्क हो रहे हैं और Booster Dose लेने के लिए वैक्सीनेशन सेंटर्स पर भी पहुंच रहे हैं। आपको बता दें कि एक्सपर्ट्स ने ये कह दिया है कि जिस पैटर्न को हमने पहली और दूसरी लहर के दौरान ऑब्जर्व किया है, तीसरी लहर में भी जिस तरीके से देखा था कि केसेस में अचानक उछाल आए थे, तो मई के महीने में एक बार हो सकता है कि बिहार में फिर से वही स्थिति उत्पन्न हो कि एक बार कोविड के बहुत ज़्यादा केसेस मिलने लगे, क्योंकि धीरे-धीरे ही सही लेकिन कोरोना के मामले जो हैं अब वो बढ़ते जा रहे हैं और कम होने का नाम नहीं ले रहे। हालांकि जो वेरिएंट अभी है जिसकी वजह से लोग परेशान हो रहे हैं, वो उतना ज़्यादा घातक नहीं है। जितने लोग अस्पताल पहुंच रहे हैं उससे कई ज़्यादा लोग ठीक होकर अपने अपने घर को भी जा रहे हैं। लेकिन एक्सपर्ट्स ने ये सलाह दी है कि पहले लहरों में जिस तरीके से लोग सावधान रह चुके हैं, पहले की जो कोविड वेव्स में लोगों ने जितनी सावधानी दिखाई है, अब भी उतनी ही सावधानी दिखाना सबसे सही फैसला होगा, क्योंकि ये एक ऐसा वायरस है जो कितने रूप लेकर अब सामने आ रहा है, कितने नए चोलों में सामने आ रहा है कि इसके बारे में हर एक जानकारी निकाल पाने में कुछ वक्त लग रहा है। और ऐसे में कहीं ऐसा ना हो कि जब तक वायरस का जो स्ट्रेन है उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, कितना घातक हो सकता है, जितनी देर में ये चीज़ें समझ में आए तब तक ज़्यादा लोग इसकी चपेट में आ जाए। इसीलिए लोगों को सावधान रहने के लिए कहा गया है और लोग अब सावधानी दिखा भी रहे हैं और बिहार के वैक्सीनेशन सेंटर्स पर ज़्यादा से ज़्यादा लोग अब नज़र भी आ रहे हैं। अब आपको अगर पूरे आंकड़ों के बारे में बताएं तो आपको बता दें कि बिहार में कुल 12 करोड़ 80 लाख से ज़्यादा लोग वैक्सीनेटेड हो चुके हैं। पहले डोज की जहां तक अगर बात की जाए तो करीब 7 करोड़ लोगों ने पहला डोज लगवाया था और दूसरा डोज करीब 6 करोड़ लोगों ने लगवाया है। और अगर Booster Dose की बात की जाए तो 10 लाख से ज़्यादा लोग जो हैं वो अब Booster Dose लगवा चुके हैं। लेकिन सबसे ज़रूरी बात यही है कि बीते दो दिनों में 3 गुना ज़्यादा वैक्सीनेशन की गई है। कोरोना के संक्रमण के बढ़ते ही Booster Dose लेने वालों की भीड़ जो है वो बढ़ चुकी है। पटना में twenty four into seven vaccination centre के इंचार्ज बताते हैं कि 3 दिनों में वैक्सीनेशन का रिकॉर्ड टूट चुका है। इन 3 दिनों में पटना नंबर 1 पर पहुंच गया है। Booster Dose लेने वालों की पूरी भीड़ लग रही है, सेंटर कभी खाली नहीं हो रहा। सुबह, शाम और रात लोग वैक्सीनेशन के लिए पहुंच रहे हैं। Vaccination Centre पर मौजूद लोगों का कहना है कि कोविड के केसेस बढ़ने के बाद ही ये भीड़ जो है वो बढ़ने लगी है।
एक सप्ताह पहले तक सेंटर पूरी तरीके से खाली था। इस समय वैक्सीनेशन कराने वालों में सबसे अधिक Booster Dose वाले हैं, जिनकी उम्र 18 से 60 वर्ष तक की है। ऐसे लोगों की संख्या काफ़ी ज़्यादा वहां पर पहुंच रही है और लोग जो है वो वापस सावधान हो रहे हैं। लोगों को ये समझ में आ रहा है कि पहले जो तीन लहरों में बिहार परेशान हो चुका है, चौथी लहर में ऐसी कोई स्थिति नहीं आनी चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से आसार जताए जा रहे हैं चौथी लहर आ सकती है। लेकिन अगर लोग सावधानी बरते तो इस लहर से जो है बहुत कम प्रभावित होंगे। इस लहर का कहर बिहार में कम देखने को मिलेगा। आप अन्य वीडियोस के लिए चैनल के साथ बने रहें। अगर इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Live Cities के साथ आप Twitter पर भी जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।